प्रिय छात्रों, आपका स्वागत है एक और जबरदस्त वीडियो पर। यहाँ पे मैं लेके आ चुका हूँ आपका वार्षिक परीक्षा 2021-22 का कक्षा नबी का आपका साइंस यानी विज्ञान का आपका 100% आपका असली पेपर।
और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है।
और यहाँ पे जो छात्र कह रहे हैं कि सर आपका ये पेपर रियल नहीं है, तो यकीन माने छात्रों, आप ये सेट अच्छे से, सेट आपका डी है, आप इसे अच्छे से कर लेना और यहाँ पे 30 मार्च के साइंस के पेपर में आप यहाँ पे मिला लेना आपके कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। इसके बाद आप बोलिएगा, डाउट करिएगा। तो चलिए आपको यहाँ पे मैं विज्ञान का आपका पूरा का पूरा आपका रियल पेपर और साथ में आपको यहाँ पे इसमें टोटल आपके 22 क्वेश्चन है, 3 घंटा समय, प्रिंटेड पेज आपके 9 है और आपका अधिकतम अंक आपके यहाँ पे 80 अंकों का पूरा पेपर आपका मैं आपको पिछले वीडियो में आपको मैंने दिखा दिया था। यहाँ पे आपका ये आपका पार्ट सेकंड है,
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। अरे सर क्या बात।
इसमें मैं आपको यहाँ पे देख लीजिए पूरे पेपर का आपको मैं सॉल्यूशन भी आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। पूरा पेपर मेरे पास आप यहाँ पे प्रूफ के साथ आप देख सकते हैं, पूरे का पूरा आपका अकॉर्डिंग टू आपका ब्लूप्रिंट, एक भी क्वेश्चन आपके बाहर नहीं जाएंगे। आपको दो सेट दिया जाएगा, आपका ये पहला सेट है और इसके बाद एक सेट आपका और आएगा, तो इसे अच्छे से रट लो, अभी आपके पास मौका है। तो चलिए फटाफट आपको मैं यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ पे इंट्रक्शन, पहले आपको हिंदी में इंट्रक्शन और इसके बाद आपको यहाँ पे इंग्लिश पर आपको इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा पूरा पूरा। आप यहाँ पे देख सकते हो कोडिंग और आपका पहला पेज, और पहले पेज के बाद आपको यहाँ पे दूसरा पेज, आपका तीसरा पेज, और तीसरे के बाद आपका पांचवा, और इसके बाद आपका यहाँ पे सातवां, और सातवें के बाद आपका यहाँ पे आपका नवा पेज। ठीक है, तो टोटल आपके इसमें 9 पेज हैं और आपके यहाँ पे 23, आपके 22 क्वेश्चन है। कितने क्वेश्चन है? 22 क्वेश्चन है आपके यहाँ पे टोटल आपके इसमें आपके 22 ही क्वेश्चन है। आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको यहाँ पे 22 क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो चलिए फटाफट आपको, यदि आपने पहले पार्ट में ऑब्जेक्टिव तैयार नहीं किए तो फटाफट यहाँ पे देख लो। पहले का आंसर आपको यहाँ पे पदार्थ की किस अवस्था में किस वस्तु का एक निश्चित आकार, स्पष्ट सीमाएं और नगण्य संपीड़ता होती है। आंसर आपको यहाँ पे ठोस कर रहे हैं। सेकंड में दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को क्या कहते हैं? आंसर आपको यहाँ पे विलयन कर देना है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किन तत्वों का परमाणुकता आपका 2 होता है? तो ऑक्सीजन और आपका यहाँ पे हाइड्रोजन। कॉपी पर लिख लेना एक एक क्वेश्चन, और यकीन मानो यदि आपने यहाँ पे ये पूरा क्वेश्चन कर लेते हो तो आपका टॉप करोगे, गारंटी है 80 में से 80 नंबर लेके आओगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूं। चलिए इसके बाद यहाँ पे देखिए चौथा क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? आंसर आपको यहाँ पे सर जे जे थॉम्सन ने। और बात करें प्रोटॉन की तो ए गोल्डस्टीन, और यहाँ पे परमाणु मॉडल किसने दिया? रदरफोर्ड ने। और डाल्टन ने यहाँ पे आपका कण का आपका प्रयोग किया था।
तो दोस्तों आज मैं सबको बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहता हूं जो डेली हंट द्वारा बनाई गई है। इस साल डेली लर्न ने आई अचीव स्कॉलरशिप एग्जाम रखा है, जिसमें पार्ट लेकर आप laptop, mobile phone, smart watch भी जीत सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके जल्दी से स्कॉलरशिप में रजिस्टर्ड कीजिए और पाइए 50 करोड़ स्कॉलरशिप जीतने का मौका। दोस्तों इसकी सबसे बड़ी खूबी यह है कि पहली बार किसी ने बड़े शहरों के साथ साथ छोटे शहरों और ग्रामीण भागों तक क्वालिटी एजुकेशन पहुंचाने का निर्णय लिया है और यहाँ इंग्लिश के साथ साथ हिंदी माध्यम में भी पढ़ सकते हैं। डेली लर्न जल्दी अपना ऐप भी लाने वाला है, जहां आपको live classes, study notes, test series और क्विजेज मिलेंगी। तो आप वेट किसका कर रहे हैं, जाइए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए रखा है और इनाम जीतिए।
तत्वों की खोज की थी। और इसके बाद क्वेश्चन आता है आपका न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक आपका इन्होंने खोज किया था। इसके बाद क्वेश्चन पांचवा, कोशिका के खोजकर्ता कौन है? आंसर आपका यहाँ पे रॉबर्ट हुक ने सोलह में किया था, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन, तंत्रिका ऊतक की कार्यात्मक इकाई क्या होती है? तो तंत्रिका तंत्र की आपका कार्यात्मक इकाई आपका न्यूरॉन्स होता है। और इसके बाद यहाँ पे आपका वक्र की आपको यहाँ पे बात की जाए इकाई कोशिका की, तो इसका आपका नेफ्रॉन होता है। इसके बाद क्वेश्चन पांच, जगत वर्गीकरण प्रस्तुत किसने किया? आपको आंसर सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे आर एच व्हिटेकर करना है। और बात करें यहाँ पे द्विजगत की, आपका यहाँ पे कैरोलस लीनियस ने किया था। और यहाँ पे चयन या वर्ण सिद्धांत आपका चार्ल्स डार्विन ने किया था, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन आठवां, वेग का एसआई मात्रा क्या होता है? तो मीटर प्रति सेकंड आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद चलते हैं आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका इंग्लिश मीडियम में पूरा आपको क्वेश्चन यहाँ पे आप देख लीजिए, पूरा क्वेश्चन आपका टोटल इसमें सात क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आता है आपका सेकंड क्वेश्चन, क्या रिक्त स्थान के क्वेश्चन। तो यहाँ पर देखो आपका यहाँ पे आठ नंबर के आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। पहला, संवेग परिवर्तन की दर आपका यहाँ पे बल के अनुक्रमानुपाती होती है। तीसरा नंबर आपका यहाँ पे पेज। और अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या लिखा है आपका, किसी वस्तु का भार द्रव्यमान तथा गुरुत्वीय त्वरण के आपके गुणनफल के बराबर होता है। और कार्य बराबर क्या होता है, बल गुणे आपके यहाँ पे विस्थापन होता है। और इसके बाद टिंडल प्रभाव कोलाइडी विलयन द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। इसके बाद क्लोरीन का परमाणु क्रमांक, देखिए द्रव्यमान की बात कर रहा है यहाँ पे आपका सत्रह होता है, परमाणु क्रमांक की बात कर रहा है द्रव्यमान इससे दुगना होगा तो सत्रह दूनी आपका चौंतीस, डेढ़ आप और बढ़ा दीजिए पैंतीस पॉइंट आपका पांच हो जाएगा। इसके बाद प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के कुल संख्या के योग की तत्व का परमाणु द्रव्यमान कहलाता है। और इसके बाद आहार नली में यहाँ पे कैसी क्रिया होती है आपके पेशियों में, अनैच्छिक आपका पेशियां पाई जाती है। और इसके बाद पादप जगत का उभयचर किसे कहते हैं, किस वर्ग के पौधों को आपको आंसर ब्रायोफाइटर कहते हैं। चलिए इसके बाद क्वेश्चन सिंपल तरीके से क्या लिखना है आपको यहाँ पे इंग्लिश मीडियम वाले छात्रों के लिए पूरा आपको यहाँ पे है। तो चलिए यहाँ पे जो भी छात्र पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को दिल से लाइक कर दो, चैनल को धड़ाधड़ सब्सक्राइब कर दो। हर एक बच्चा यहाँ से टॉपर बन के निकलना चाहिए। और यहाँ पे आपके 80 में से 80 की गारंटी दी जा रही है। यदि आपने पूरा पेपर यहाँ पे ध्यान से पढ़ लोगे और इसके बाद एक सेट और आएगा, बहुत मेहनत लगता है। यहाँ पे एक वीडियो बनाने के लिए आपके एक से दो दिन का समय लगता है और यहाँ पे आपके पूरे क्वेश्चन वो होते हैं आपके जो पेपर में डायरेक्टली आपके यहाँ पे आने वाले होते हैं। तो एक एक क्वेश्चन रट लेना और दिल की गहराई से वीडियो को दिल से लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे हर एक बच्चा टॉपर बनना चाहिए। यहाँ से कोई बच्चा फेल नहीं होना चाहिए। देख सकते हैं कितना मेहनत करते हैं आपके लिए, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन आता है आपको यहाँ पे तीसरा सही जोड़ी के क्वेश्चन। तो देखिए पहला क्या लिखा है यहाँ पे, लाइसोसोम। तो लाइसोसोम भाई साहब आपको यहाँ पे कहलाता है आत्महत्या की थैली, इसे कहते हैं सुसाइड बैग इंग्लिश में, ठीक है। ये मिलाना है आपके आठ नंबर की यहाँ पे सही जोड़ी क्वेश्चन। दूसरा गोल्गी काय, तो गोल्गी का मतलब आपके लाइसोसोम का निर्माण करता है, इसमें मिला देना है तीसरा एंटीबायोटिक। तो एंटीबायोटिक आपको यहाँ पे जीवाणु आपका कार्य करता है और इसके बाद किससे बनता है आपका जीवाणु से पेनिसिलिन आपका एक यहाँ पे क्या होता है जीवाणु होता है, उससे एंटीबायोटिक का निर्माण होता है। इसके बाद क्वेश्चन कालाजार, तो कालाजार आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से आपका ये होता है किसके द्वारा, आपका ये होता है लेशमानिया आपको यहाँ पे बैक्टीरिया के द्वारा। इसके बाद वर्मी कंपोस्ट की बात करें तो पांचवा आपको यहाँ पे केचुआ। देखिए वर्मी कंपोस्ट आपका केचुए के माध्यम से बनता है, इसे किसान का मित्र भी कहते हैं। और इसके बाद नील हरित शैवाल की बात करें तो ये आपका छठे नंबर है, आपका आंसर मिलाना पड़ेगा फास्फोरस। और इसके बाद जैव स्थिरीकरण का कार्य करता है और आपको घेंघा रोग, ये आपका यहाँ पे आयोडीन के आपके कमी के कारण होता है। और लैंगिक रोग आपका यहाँ पे एड्स आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। और आपका यहाँ पे इसके बाद आपका यहाँ पे इंग्लिश मीडियम वाले छात्रों के लिए आपका ये है। और इसके बाद क्वेश्चन आपका यहाँ पे एक शब्द में उत्तर, तो देखिए स्थिर अनुपात का नियम किसने प्रस्तुत किया, आंसर आपको यहाँ पे लेवोजियर आपका आठ अंकों का आपके इसमें देखिए आठ चौको बत्तीस आपके यहाँ पे आपके क्वेश्चन आने हैं, कितने आने हैं आठ त्रिक चौबीस हो जाएगा, ठीक है, आठ चौको बत्तीस क्वेश्चन। तो देखिए इसके बाद क्वेश्चन परमाणु के जिन समूह में नेट आवेश विद्यमान हो उसे क्या कहते हैं, आंसर आपको यहाँ पे आयन करना है। और इसके बाद त्वरण का एसआई मात्रक मीटर सेकेंड आपका स्क्वायर प्रति सेकेंड स्क्वायर। और इसके बाद एक गाड़ी का ओडोमीटर क्या मापता है, तो ताक्षणी आपको चाल और मिश्र धातु की पीतल के घटकों के नाम आपको जिंक यानी कि आपका जस्ता और कॉपर। और इसके बाद आपका यहाँ पे क्वेश्चन तांबा कहलाता है कॉपर यानी। और सामान्य मनुष्य के कार्यों के लिए सब परास क्या होता है आपका 20 हर्ट्ज से आपका 20 किलो हर्ट्ज। और इसके बाद क्वेश्चन परासब ध्वनि किसे कहते हैं, तो आपको सिंपल तरीके से आपको इसका आंसर। और बास इंडिकस की जंतु का वैज्ञानिक नाम है आपको यहाँ पे गाय का नाम है। और चलिए आपको यहाँ पे परासब अपसर्ब किसे कहते हैं आपको इसका आंसर दिखाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास आपका यहाँ पे क्या है, मेरे पास है छात्रों आपका यहाँ पे प्रश्न बैंक। तो आपको मैं यहाँ पे हर क्वेश्चन का आंसर आपको देने वाला हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे बताते हैं कौन सा भाई साहब आपका यहाँ पे आपका श्रव्य और प्रसव ध्वनि कैसा है, आपको इसका आंसर आपको बताना है। तो यहाँ पे देखिए आपका अपशब्द ध्वनि किसे कहते हैं, इसका आंसर और आपका यहाँ पे पराशब्द है, ये आपके तीसरा और चौथा, इसे आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। तीसरे का आंसर 20 किलो हर्ट्ज से आपका कम होता है, आपका अपश्रव्य और पराश्रव्य होता है आपका यहाँ पे 20 किलो हर्ट्ज से आपका अधिक की आवृत्ति, ठीक है। चलिए याद हो गया। अब यहाँ पे चलते हैं, क्वेश्चन आपका यहाँ पे आता है अगला क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम वाले छात्रों के लिए। यहाँ पे देख लीजिए अगला क्वेश्चन आएगा आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा, पांचवा क्वेश्चन। तो ध्यान से देखना, यहाँ पे लिखा है शुष्क बर्फ किसे कहते हैं और क्यों, आपको इसका आंसर आपको दिखाते हैं। तो देखिए छात्रों, आपको यहाँ पे पहले यूनिट में आपको यहाँ पे क्वेश्चन मिल जाएगा क्वेश्चन नंबर पांचवा। आपको यहाँ पे शुष्क बर्फ क्या है, आपको पूरा प्रॉपर आंसर कार्बन डाइऑक्साइड पर दाब बढ़ाया जाता है तो उच्च दाब पर यह संपीड़ित होकर ठोस में बदल जाती है, इसे ठोस कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं। और जब ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को समान वायुमंडलीय दाब पर रखा जाता है तो यह बिना द्रव में सीधे गैस में बदल जाती है, इसलिए इसे शुष्क बर्फ यानी इसे ड्राई आइस भी कहते हैं और प्रशीतन के लिए शुष्क बर्फ की तरह ही उपयोग की जाती है। ठीक है, आंसर मिल गया। और इसके बाद इसके अगला क्वेश्चन, गुप्त ऊष्मा किसे कहते हैं? छात्रों आपको आंसर ये मिल जाएगा। गुप्त ऊष्मा मतलब आपका वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम शुद्ध ठोस को उसके गलनांक पर द्रव में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा उस ठोस की गलन या फिर उसे गुप्त ऊष्मा कहते हैं। ठीक है, चलिए आपको आंसर मिल गया। इसके बाद क्वेश्चन छठा, मिश्रण और आपको यहाँ पे यौगिक में आपको दो अंतर बताना है, तो आपको क्वेश्चन ये मिल जाएगा। आपको देखिए क्वेश्चन नंबर आपका छह ये लिखा है मिश्रण और आपको यहाँ पे यौगिक में दो अंतर। पहला आपको यहाँ पे यौगिक में उपस्थित परमाणुओं एक निश्चित संख्या में संयोग करते हैं और यहाँ पे मिश्रण किन्हीं दो पदार्थों पर किसी अनुपात में आपका मिलाने से बनता है। इसका रासायनिक संगठन निश्चित होता है और इसका आपका रासायनिक संगठन अनिश्चित होता है। इसके बाद यौगिक के गुण मूल पदार्थों से बिल्कुल भिन्न होते हैं और मूल अवयव अपने गुणों को बनाए रखते हैं। और इसके बाद क्रोमेटोग्राफी क्या है, आपको आंसर यहाँ पे दो या दो से अधिक विलेय ठोसों जो अत्यंत कम मात्रा में विलेय विलयन में उपस्थित होता है उसे कहते हैं पृथक्करण की एक तकनीक होती है। अनुप्रयोग डाई में प्रयोग रंगों में पृथक करने के लिए और प्राकृतिक रंगों में पिगमेंट को पृथक करने के लिए आप क्वेश्चन याद कर लेना है। इसके बाद क्वेश्चन आपको यहाँ पे सातवां, संयोजकता किसे कहते हैं? तो चलिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सातवें का आंसर आपको मैं दिखाता हूँ। तो आपको यहाँ पे क्वेश्चन बैंक आपको यहाँ पे देखिए चौथा क्वेश्चन संयोजकता किसे कहते हैं, आपको यहाँ पे लिखे छात्र स्वयं करें, लेकिन इसका आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। किसी तत्व के बाहरी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन जो उस रासायनिक क्रिया में भाग लेते हैं संयोजी इलेक्ट्रॉन कहा जाता है और इसी इलेक्ट्रॉन की संख्या को यहाँ पे उस तत्व की संयोजकता कहते हैं। आपको आंसर यहाँ से लेकर आपको यहाँ तक लगा देना है। ठीक है, चलिए समझ गए आंसर। इसके बाद क्वेश्चन आपको यहाँ पे आठवें का अथवा देखिए सातवें का अथवा समस्थानिक किसे कहते हैं, एक उदाहरण आपको देना है। तो आपको यहाँ पे देखिए समस्थानिक किसे कहते हैं, आपको सातवें नंबर क्वेश्चन है, आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से ये क्वेश्चन देख लीजिए और इसका आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। किसी तत्व के ऐसे परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान हो परंतु उसका द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न हो उसे तत्व का समस्थानिक कहते हैं। आपको यहाँ पे तीन समस्थानिक, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होता है, देखिए हाइड्रोजन जो आपका होता है एच, आपका इसके यहाँ पे तीन समस्थानिक है, कौन कौन से, प्रोटियम वन एच वन इसे कहते हैं, आप ऐसे लिख सकते हैं वन एच वन, और ड्यूटेरियम का यहाँ पे वन एच टू लिख सकते हैं, और इसके बाद ट्रिटियम आपका ट्राइटियम इसे लिख सकते हैं वन एच आपका थ्री, ये आपका यहाँ पे समस्थानिक है। और क्लोरीन के दो समस्थानिक, क्लोरीन थर्टी फाइव और आपका क्लोरीन थर्टी सेवन। देखिए आपको इस प्रकार से आंसर कर देना है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन आपको यहाँ पे संभारिक क्या होते हैं, आपको इसका उदाहरण, तो आप ये वाला क्वेश्चन भी आप यहाँ पे नेक्स्ट आपका सेट के लिए आपको यहाँ पे तैयार कर लीजिएगा। आपको ये क्वेश्चन भी आपको यहाँ पे आईएमपी मानकर याद करना है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन आपको यहाँ पे आठवां, ऊतक किसे कहते हैं, आपको यहाँ पे एक आपको उदाहरण देकर समझाना है और न्यूरॉन का आपको यहाँ पे नामांकित चित्र बनाना है। तो यहाँ पे देखो ऊतक किसे कहते हैं, एक आपका उदाहरण, तो कोशिकाओं के समूह को जिसकी उत्पत्ति समान हो परंतु उसके समरूप कार्य करते हैं उसे कहते हैं ऊतक। और इसके बाद क्वेश्चन न्यूरॉन का आपका नामांकित चित्र, आप क्वेश्चन आपको यहाँ पे थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया है, आपको यहाँ पे मैनेज करना है। न्यूरॉन का आपको नामांकित चित्र, आपको यहाँ पे डेंड्राइट, निशिल्त कण, न्यूरिलेमा, माइलिन शीथ, बेसी, कोशिका काय और आपको यहाँ पे सीमेंटिन डिस्क और केंद्रक हो गया, कोशिकी, आपको यहाँ पे केंद्रक, आपको ये चित्र बना लेना है। और इसके बाद क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर नौ, किन्हीं दो प्रकार के पेशी रेखों के आपको चित्र बनाकर अंतर स्पष्ट करना है और यहाँ पे आपको हृदय पेशी का आपका विशेष कार्य आपको बताना है। तो यहाँ पर देखो आप क्वेश्चन किन दो प्रकार के पेशी आपको चित्र, आपको अंतर स्पष्ट, आपको पहला आपका कोशिकी, आपका तरकार पेशी, आपको ये वाला चित्र बनाना है और इसके बाद आपको यहाँ पे ये वाला भाई आपको चित्र बनाना पड़ेगा। रट लेना, एक एक क्वेश्चन मत छोड़ना। यदि आप चाहते हो कि हम भी टॉप करें और गारंटी के साथ यहाँ पे 80 में से 80 नंबर लेकर आए तो वीडियो को दिल से लाइक कर दो, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। और चलिए यहाँ पे देखते हैं आपका इसके अथवा का आंसर। यहाँ पे आपके 100% असली आपके वायरल पेपर के 100% आपका रियल पेपर, एक एक क्वेश्चन रट लेना। और यहाँ पे देखो हृदय पेशी के विशेष कार्य, आपको हृदय बिना थके हुए एक लय में लगातार सिकुड़ने और फैलने का कार्य करता है और रक्त को सीधे शरीर में पंप भी करता है, ठीक है। चलिए आंसर हो गया। और इसके बाद क्वेश्चन आपको यहाँ पे आता है दसवां, लिखा है आपको क्वेश्चन औसत चाल किसे कहते हैं और आपको यहाँ पे अथवा क्वेश्चन दो नंबर क्वेश्चन चाल और वेग में आपको अंतर बताना है। तो चलिए आपको यहाँ पे इसके आंसर आपको हम दिखाएँगे एक एक क्वेश्चन के, बिल्कुल आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्वेश्चन नंबर आपका दसवां, तो यहाँ पे देखो औसत चाल, पहले आपको यहाँ पे इसका आंसर बताना है। तो आपको यहाँ पे औसत चाल के बारे में, रेलवे स्टेशन से एक रेलगाड़ी प्रारंभ में चलती है और उसकी चाल कम होती है, बाद में वह तेज चलती है, अगले स्टेशन आने से पहले उसकी चाल कम हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है प्लेटफॉर्म पर पहुंचकर वह रुक जाती है। रेलगाड़ी की इस पूरी यात्रा आपको यहाँ पे उसकी चाल परिवर्तित होती है, फिर भी ऐसी राशि जिसे औसत चाल कहते हैं वह यह बताया जा सकता है कि रेलगाड़ी द्वारा चली गई उक्त दूरी कितनी तय की गई, ठीक है। तो आपको औसत चाल बराबर होता है आपका यहाँ पे देखिए किसी वस्तु की औसत चाल उसके द्वारा तय की गई कुल दूरी और यात्रा में लगे कुल समय से भाग देकर निकाल सकते हैं। आपको ये सूत्र आपको याद कर लेना है, रट लेना, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन आपको इसके अथवा क्वेश्चन चाल और वेग में अंतर आपको ये मिल जाएगा। दस का आपको अथवा क्वेश्चन दूरी परिवर्तन की दर को आपको चाल कहते हैं और विस्थापन परिवर्तन की दर को आपको यहाँ पे वेग कहते हैं। चाल एक अदिश राशि है और वेग आपको यहाँ पे एक सदिश राशि है। गतिमान वस्तु का चाल शून्य नहीं होता और गतिमान वस्तु का वेग शून्य हो सकता है और दूरी में परिवर्तन के चाल में परिवर्तन होता है और वेग में परिवर्तन विस्थापन की मात्रा या दिशा में परिवर्तन के कारण हो सकती है, ठीक है। चलिए इस पर क्वेश्चन ग्यारहवा, दूरी व विस्थापन में आपको अंतर बताना है। तो आपको यहाँ पे आंसर दूरी और विस्थापन में आपको आंसर ये क्वेश्चन ग्यारहवा, आपको ये पूरा क्वेश्चन आपको परिभाषा, निर्भरता, मान, राशि, आपको वस्तु द्वारा तय किए गए पथ की लंबाई उसकी दूरी कहलाती है और एक निश्चित दिशा में गतिमान वस्तु का प्रारंभिक और अंतिम बिंदु इस बिंदु के स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। और आपको यहाँ पे आंसर देखिए, इसका मान सदैव धनात्मक होता है, जबकि विस्थापन धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य भी हो सकता है। यह एक अदिश राशि है और यह एक सदिश राशि है। तो दो नंबर क्वेश्चन है, आप तीन पॉइंट याद कर लीजिए, बहुत है आपके लिए, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन आपका बारहवां, यहाँ पे गुरुत्वाकर्षण का सर्वाधिक आपको नियम बताना है और आपको यहाँ पे सूत्र भी आपको लिखना है। तो यहाँ पर देखिए पूरा क्वेश्चन आपको यहाँ पे विश्व का प्रत्येक पिंड हर एक अन्य पिंड से एक बल के द्वारा आकर्षित करता है। यह बल दोनों पिंडों के द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती और उनके बीच के दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है। इसे कहते हैं आपका गुरुत्वाकर्षण का सर्वाधिक नियतांक। आपको ये चित्र आपको बना लेना है, ठीक है। यहाँ पे आपको पूरा और ए आपको यहाँ पे पिंड आपका बी है, इनके दूरी के बीच की दूरी डी, तो इसके वर्ग के आपका यहाँ पे जी बराबर एम एम बटे आपका डी स्क्वायर एफ बराबर बल बराबर होता है। आपको आंसर यहाँ तक आपको लिख देना है, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन आपका, इसके अथवा क्वेश्चन देखिए क्या लिखा है। क्वेश्चन आपका दिया गया है किसी वस्तु के द्रव्यमान और भार में क्या अंतर है। आपको आंसर ये वाला मिल जाएगा। आपको देखिए आपको यह एक अदिश राशि है और धार आपको यहाँ पे भार एक सदिश राशि इस पदार्थ में वस्तु में निहित पदार्थ की मात्रा है, और जबकि यह बल जिस बल से पृथ्वी की किसी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करता है उसे कहते हैं भार। और आपको यहाँ पे देखिए इसे किलोग्राम एक इकाई मापा जाता है और इसे भार को आपका न्यूटन में मापा जाता है। आपको आंसर कर लेना है। इसके बाद क्वेश्चन आपको यहाँ पे आता है कौन सा, आपका तेरहवा क्वेश्चन, एक वस्तु का द्रव्यमान दस किलोग्राम है तो पृथ्वी पर इसका भार कितना होगा, और इसके द्वारा आर्किमिडीज का सिद्धांत। तो देखिए आपको पहला आपको ये वाला क्वेश्चन तेरहवा का आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, ठीक है। तो मतलब आपको यहाँ पे देखिए आंकिक क्वेश्चन आपको यहाँ पे आंसर याद करना है। और इसके बाद आर्किमिडीज का सिद्धांत, जब किसी वस्तु को किसी पूर्ण तल पर आंशिक रूप से डुबोया जाता है तो उस पर ऊपर की ओर एक बल लगता है जो वस्तु द्वारा हटाए गए तरल के भार के बराबर होता है। जैसे यहाँ पे जलमानियों तथा पनडुब्बियों में डिजाइन बनाने में इसका अनुप्रयोग होता है और दुग्ध मापी में दुग्ध की शुद्ध दूध की आपको शुद्धता की जांच करने के लिए और द्रव्यों के घनत्व में मापने के लिए प्रयुक्त आपको यहाँ पे हाइड्रोमीटर में, ठीक है। चलिए आंसर मिल गया। इस पर क्वेश्चन चौथा, ये चौथा देखिए संपीड़न और विलयन में आपको क्या है आपको ये बताना है, और ध्वनि तरंगों के परावर्तन के आपके दो व्यवहारिक आपको उपयोग बताने हैं। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन नंबर चौथे का आंसर, ध्वनि सबसे अधिक हवा में माध्यम में गमन करती है। कोई कंपित वस्तु जब आगे बढ़ती है तो वे अपने सामने आने वाली हवा पर बल लगाकर उसे संपीड़ित करती है। आपको यह आंसर करना है। और इसके बाद आपको इसके अथवा क्वेश्चन आपको यहाँ पे बताना है। भाई साहब आपको यहाँ पे कौन सा क्वेश्चन, आपको यहाँ पे ध्वनि तरंगों के परावर्तन के आपके दो व्यवहारिक उपयोग आपको यहाँ पे पहला और आपके यहाँ पे दूसरा आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आपका यहाँ पे दो नंबर क्वेश्चन आपका लास्ट देखिए कौन सा क्वेश्चन आपका आता है पंद्रहवा, रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल और समस्थानिक और समभारिक में आपको यहाँ पे तत्वों में आपके अंतर। देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह से आपको यहाँ पे तीन नंबर क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं और इसके बाद पूरे आपको यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे चार नंबर क्वेश्चन में आपको मिलेंगे। तो इसके आंसर आपको मैं एक नेक्स्ट वीडियो आपका थर्ड पार्ट में क्वेश्चन नंबर पंद्रह से लेकर आपके बाईस तक के क्वेश्चन के आंसर बताऊंगा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो रही है, इसलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत। वीडियो को दिल से लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब किए बिना हर एक बच्चा नहीं जाना चाहिए, क्योंकि यहां से आपको हर एक वीडियो का प्रॉपर तरीके से नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। दिल की गहराई से वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा।